दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। कल हरियाणा के खेल और युवा उद्यमिता मंत्री Gaurav Gautam मिले देश के गृह मंत्री amitshah से। देश के गृह मंत्री या भारतीय जनता पार्टी के राजनीतिक चाणक्य, उनसे मुलाकात की और सोशल मीडिया Facebook पर बहुत सारे फोटोज दिखाई पड़े, जिसके अंदर खासकर Gaurav Gautam की वॉल पर था कि देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित भाई शाह से मिल करके उनसे राजनीति और प्रदेश को लेकर के दिशा निर्देश लिए। Gaurav Gautam मिले amitshah से और इसके साथ साथ मिले amitshah से हरियाणा प्रदेश के खाद्य आपूर्ति राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार है वो भी, वो भी फरीदाबाद के हैं, rajesh Nagar। rajesh Nagar भी amitshah से मिले और rajesh Nagar की भी फोटोज क्लिप्स सोशल मीडिया पर वायरल हुई, Facebook पर, Twitter पर, इंस्टाग्राम पर, वो भी देखी गई। दोस्तों, अब की बार क्या हरियाणा की राजनीति और खासकर फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की राजनीति, सत्ता वाली राजनीति, अब की बार क्या कुछ बदली बदली सी लग रही है? अब की बार क्या इसके अंदर कोई नई संकेत दिखाई दे रहे हैं? मैं आपको यहां जरूर जोड़ूंगा एक बात से कि जब पिछली सरकार थी 2019 से और 24 की, और 24 के अंदर भी 2019 से और 2024 फरवरी मार्च की सरकार, जिसके अंदर की नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने और मनोहर लाल जी चेंज हुए, जिसके अंदर बदलाव हुआ कि जननायक जनता पार्टी से नाता रिश्ता तोड़ लिया गया। उससे पहले जब सरकार चलती थी तो हमेशा दुष्यंत चौटाला आए दिन दिल्ली होते थे और दिल्ली के अंदर वो दिल्ली सरकार के, मोदी सरकार के बड़े वजीरों से मिला करते थे, भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं से मिलकर के आया करते थे। अगर इसके अलावा देखें तो एक दो मुलाकात अनिल विज की सामने आती थी, बाकी नेता कोई दिखाई नहीं पड़ते थे। और अगर अब की बात करें तो अब जो मैं आपको बता रहा था, rajesh Nagar और Gaurav Gautam, ये दोनों हरियाणा सरकार के वजीर हैं, दोनों के पास स्वतंत्र प्रभार है और दोनों अमित भाई शाह से मिल करके आए। वैसे मैं आपको जरूर बताता चलूं दो बातें दोस्त, दोस्तों दोनों नेताओं के बारे में। जहां तक बात, अगर बात आ जाती है rajesh Nagar की, तिगांव के विधायक हैं, लगातार दूसरी बार विधायक चुने गए हैं, लगातार तीसरी बार उनको टिकट मिला। 2014 में उनको विधानसभा का टिकट मिला था, 2019 में मिला, 2024 में मिला। 2014 का चुनाव वो थोड़े से अंतर से हार गए थे, 19 में चुनाव जीते और 24 में चुनाव जीते। 2019 के चुनाव में amitshah आए थे उनका चुनाव प्रचार करने के लिए और कहा था कि rajesh Nagar को आप विधायक बनाओ, मैं इनको बड़ा आदमी बना दूंगा। बात चलती थी कि rajesh Nagar, इसका मतलब amitshah और भाजपा आला कमान जो केंद्रीय नेतृत्व है उनके बहुत नज़दीक हैं। चुनाव rajesh Nagar जीत गए, लेकिन पिछली सरकार में उनका नंबर मंत्री बनने का नहीं आया। इस सरकार के अंदर गुजर चेहरे के तौर पर अगर देखें तो फिर rajesh Nagar की एंट्री हुई।
नायब सिंह सैनी के इस नेतृत्व में जो 2024 की सरकार बनी, जिसका 18 अक्टूबर को ओथ सेरेमनी हुई और उसके अंदर राजेश नागर को भी शपथ दिलाई गई और राजेश नागर मंत्री हुए। और मैं समझता हूँ संभवतः जो amitshah ने उनसे जो वादा किया था और वो पूरा हुआ और वो मंत्री बने, शायद वो उसका शुक्रिया करने गए हों, खैर मकदम करने गए हों, उनका आभार जताने गए हों। लेकिन इसके साथ साथ एक बात दोस्तों जरूर शुरू हुई। आगे बढ़ने से पहले आपसे राजेश नागर के साथ साथ Gaurav Gautam का जिक्र भी कर लें। Gaurav Gautam हरियाणा प्रदेश की राजनीति, भारतीय जनता पार्टी की राजनीति की अगर मैं कहूं यूथ आइकन है। भारतीय जनता पार्टी के जो नेता, जो विधायक बने हैं, उनके अंदर संभवतः वो सबसे कम उम्र के विधायक Gaurav Gautam होंगे। एक सामान्य से घर से आते हैं, एक बिल्कुल लो प्रोफाइल जो उनका परिवार रहा, उनका घर रहा, उस परिवार से गांव के अंदर से शुरू हुए। और अगर मैं ये कहूं कि इस समय हरियाणा की राजनीति के लिए तो ये एक बहुत बड़ा एक पायदान है। मंत्री के बाद मुख्यमंत्री का पद ही रहा करता है, तो उस पायदान तक पहुंच गए। और अगर विधानसभा चुनाव की बात करें तो ये जनता का स्नेह कह सकते हैं कि उनको करण सिंह दलाल जैसे दिग्गज को Gaurav Gautam ने तैंतीस हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव भी हरा दिया। मैं जो आपको बता रहा था कि सामान्य घर से भले ही निकले, लेकिन राजनीति के क्षितिज पर छाने के लिए, रा-, राजनीति के क्षितिज पर अपना जलवा बिखेरने के लिए Gaurav Gautam का जो रहा, यानी कि जो सत्ता के गलियारे हैं दिल्ली में, उनमें कहीं अपनी धमक को वो बनाए रखते थे। जब भारतीय जनता पार्टी का अभी टिकट वितरण जब हो रहा था 2024 के लिए, 19 के दौरान भी वो टिकट की लाइन में थे और 2024 का जब टिकट मिला तो लोग पहले कहते नहीं थे कि Gaurav Gautam कैंडिडेट हो सकते हैं, वो कैंडिडेट हुए। और उसके बाद में ये माना जाने लगा कि चर्चा ये चली कि Gaurav Gautam की पैरवी खुद amitshah ने की, और फिर माना जाने लगा कि भाई ये, अ, जो सामान्य घर से निकला हुआ युवक और सत्ता के गलियारे में अपनी चमक तो रखता है। खैर, मैं आपसे बात कर रहा था, इन दोनों का प्रोफाइल मैंने आपको बता दिया, राजेश नागर और Gaurav Gautam का। आपसे एक बात और जोड़ेंगे दोस्तों, राजेश नागर और Gaurav Gautam ये दोनों नेता जो हैं पिछले कई दिनों से पहली बार है लंबे समय बाद कि जब फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र को तीन वजीर मिले हैं। पिछली सरकार में दो वजीर थे, मूलचंद शर्मा और सीमा त्रिखा बाद में बनी, पहले मूलचंद शर्मा अकेले थे, और 2014 की सरकार में भी अकेले वजीर थे विपुल गोयल। इस बार सरकार के अंदर तीन वजीर बने, विपुल गोयल, राजेश नागर और Gaurav Gautam. आपको ये बात भी जरूर ध्यान दिलाना चाहूंगा कि पिछले दिनों में आपने देखा होगा राजेश नागर करतार सिंह भड़ाना के यहाँ थे और Gaurav Gautam एक ही स्थान नहीं, कई स्थानों पर, अलग-अलग जगह पर, अलग मंच पर।
ये दोनों नेता कह चुके हैं कि फरीदाबाद के अंदर जो एक और एक ग्यारह वाली उक्ति को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं एक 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 यानी कि ट्रिपल वन एक सौ ग्यारह। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि अब की बार के जो राजनीतिक मायने कुछ चेंज हैं, राजनीतिक मायने कुछ अलग हैं। जिस प्रकार से अब हरियाणा के दो वजीर गए, संभवतः आने वाले दिनों में हरियाणा के और मंत्री भी भारतीय जनता पार्टी के आला नेताओं के साथ जाकर के मुलाकात करें, बात करें, उनसे कोई परामर्श करें, दिशा निर्देश लें। इसके साथ साथ जो फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की मैं आपसे बात कर रहा था, जो ट्रिपल वन बनाम वन, आप हमारे एक वीडियो देख सकते हैं, मैंने बताया था आपको मोदी के वजीर वर्सेस नायब के वजीर, ये एक नई प्रकार की राजनीति को भी इंगित करता है। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या Gaurav Gautam और rajesh Nagar का amitshah से मिलने जाना एक सामान्य प्रक्रिया का हिस्सा है या फिर कोई अगली राजनीतिक बिसात की तैयारी? आपको क्या लगता है कि क्या ये दोनों नेता टिकट मिलने और पार्टी संगठन सरकार के अंदर बड़ी जिम्मेदारी मिलने पर आभार जताने गए थे और या इसके पीछे कोई और प्रायोजन भी था? आपको क्या लगता है जो मैं आपको बता रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा की राजनीति कुछ अलग किस्म की हो सकती है, आप इससे कितना सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।